जय हिंद साथियों, मैं शिवम गुप्ता स्वागत करता हूं आपका अपने परिवार Rojgar with Ankit Defence channel पर। उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे और अपनी तैयारी को बेहतर ढंग से कर रहे होंगे। एक बार आप सभी लोग बताएंगे आप सब कैसे हैं। Good morning, good afternoon, good afternoon, Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा, नितिन, भानु, रंजन, वेरी गुड, सोनू, मोनिका, मोनी, आशीष, राम राम, हरिया, सुभाष, रूपेश, चलिए वेरी गुड। तो एक बार सभी लोग मिलकर क्लास को शेयर कर देंगे जिससे कि बाकी साथी भी हमारे क्लास से जुड़ सकें। और आप लोग बताएंगे आप सभी कैसे हैं। वर्षा, पुष्पा, आयुष, सीमा, वेरी गुड। तो हमने कल क्या पढ़ा था, अपना output devices हम पढ़ रहे थे, जिसमें आपका प्रिंटर और प्लॉटर रह गए थे। आज हम अपने, आज हम क्या पढ़ेंगे, तो आज हम अपने output devices को कंप्लीट करने के बाद इनपुट और output devices कौन कौन सी होती हैं, इनपुट और आउटपुट दोनों मिक्सचर डिवाइस कौन सी होती है, उन्हें करने के बाद अपनी क्लास को आगे बढ़ाएंगे, है ना। और यहीं पर हमारा hardware का जो पार्ट था वो कंप्लीट हो जाएगा। तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, इनपुट और output devices के बारे में। ये बुक है, जो बच्चे पूछते हैं कि सर कंप्यूटर की बुक कौन सी लेनी है, तो इसे आप फ्लिपकार्ट से ले सकते हैं, ठीक है। इसके बाद हम कल क्या पढ़ रहे थे, output devices के बारे में, और जिसमें कि आज हम पढ़ेंगे प्रिंटर के बारे में। क्योंकि अगर आउटपुट डिवाइस से क्वेश्चन बनता है तो प्रिंटर एक सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला है, सबसे ज्यादा जो बड़ा टॉपिक है अगर output devices के अंदर कोई, तो वो प्रिंटर ही है। इसके बारे में हमें सबसे ज्यादा पढ़ना पड़ता है, है ना। जैसे हमने इनपुट में कीबोर्ड के बारे में पढ़ा था, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो एक बार आप सभी लोग इसे थोड़ा ध्यान से देखेंगे। ये जो चार्ट है एक्चुअल में यही प्रिंटर की सब टाइप्स और सब कुछ है, है ना। देखिए आप लोग एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे, ये आपको दिख रहा होगा कि क्लासिफिकेशन ऑफ प्रिंटर, प्रिंटर हमारे कितने तरीके के होते हैं, तो प्रिंटर हमारे होते हैं दो तरीके के। कौन कौन से, एक होता है इंपैक्ट प्रिंटर और एक होते हैं नॉन इंपैक्ट प्रिंटर्स। कितने तरीके के होते हैं हमारे प्रिंटर्स, दो तरीके के, ठीक है। इसके बाद, इसके बाद हम देखेंगे, ठीक है, कितने तरीके के हो गए हमारे प्रिंटर, दो तरीके के। एक होते हैं आपके इंपैक्ट प्रिंटर और एक होते हैं नॉन इंपैक्ट प्रिंटर। हाँ, हम प्लॉटर पढ़ाने वाले थे, लेकिन प्रिंटर के बाद ही प्लॉटर आएगा, क्योंकि प्लॉटर भी एक तरीके का प्रिंटर ही होता है। तो पहले हम सीक्वेंस से लेकर के चीजों को चलेंगे, ठीक है। नहीं, न्यू चैप्टर नहीं है ये, output devices का ही हिस्सा है, ठीक है। चलिए अब हम देखेंगे कि प्रिंटर कितने तरीके के होते हैं, तो इंपैक्ट प्रिंटर और non impact printer. Impact printer होते क्या हैं, तो ये वो प्रिंटर होते हैं जो कागज के संपर्क में, कागज के संपर्क में आते हैं, है ना, यानी कि जो कागज को टच करके प्रिंटिंग करते हैं, ठीक है। और दूसरी चीज, ये छाप छोड़ने वाले प्रिंटर होते हैं। कौन से? छाप छोड़ने वाले वाले। क्लियर है यहां तक? इंपैक्ट प्रिंटर कौन से होते हैं? छाप छोड़ने वाले होते हैं और ये हमारे कागज के संपर्क में आकर काम करते हैं। और नॉन इंपैक्ट प्रिंटर कौन से होते हैं? तो ये आपके होते हैं जो कागज के संपर्क में बिना आए प्रिंट करते हैं, बिना कागज के संपर्क में आए, बिना कागज के संपर्क में आए, संपर्क में आए काम करते हैं। क्लियर है यहां तक? प्रिंटर कितने प्रकार के होते हैं? तो दो, एक इंपैक्ट और एक नॉन इंपैक्ट प्रिंटर, ठीक है। इसके बाद आप ये इंपैक्ट कौन से होते हैं? कागज के संपर्क में आते हैं और जो छाप छोड़ते हैं, और बिना, और जो नॉन इंपैक्ट है वो बिना कागज के संपर्क में आते हैं और ये आपके स्प्रे के थ्रू, स्प्रे के थ्रू आपकी प्रिंटिंग करते हैं, ठीक है। हाँ, स्क्रीनशॉट ले लेना, इसके बारे में अभी और थोड़ा बता दूं। अब जो हमारे इंपैक्ट प्रिंटर हैं वो भी हमारे दो तरीके के होते हैं। कौन कौन से? तो एक होता है हमारा कैरेक्टर प्रिंटर्स और एक होते हैं लाइन प्रिंटर्स। ये आपके इंपैक्ट प्रिंटर के ही बाकी के पार्ट्स हैं, ठीक है। इसमें कैरेक्टर प्रिंटर्स हमारे कौन से होते हैं? जो एक बार में एक ही अक्षर लिखते हैं, एक बार में, एक बार में एक कैरेक्टर या एक अक्षर, है ना, एक अक्षर। और आपके लाइन प्रिंटर कौन से होते हैं? जो एक बार में एक लाइन, एक बार में एक लाइन, एक बार में एक लाइन को प्रिंट करते हैं। तो हमारे क्या हुआ, कैरेक्टर प्रिंटर कौन सा होता है? जो एक बार में एक अक्षर यानी कि एक कैरेक्टर को प्रिंट करता है, और लाइन प्रिंटर एक बार में एक लाइन को प्रिंट करता है, ठीक है। कैरेक्टर प्रिंटर्स में भी दो तरीके के प्रिंटर्स होते हैं, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर और आपके डेजी व्हील प्रिंटर्स। तो dot matrix printer, daisy wheel printers और लाइन प्रिंटर्स में ड्रम प्रिंटर्स और चेन प्रिंटर्स। अब ये कैसे होते हैं, इनका क्या काम होता है, इन्हें हम आगे देखेंगे। ये हमने एक पूरा डायग्राम देख लिया कि हमारे प्रिंटर कौन-कौन से होते हैं और कौन से प्रिंटर किस प्रिंटर के अंदर आता है। एक बार इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेंगे अच्छे से। चलिए एक बार आप सभी इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
आप सभी लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये जो ड्रम प्रिंटर्स और चेन प्रिंटर्स हैं, इनका हम यूज वर्तमान में बिल्कुल भी मतलब पूरी तरह से लगभग बंद हो गया है इनका यूज, ठीक है। इसके बाद जो हमारे नॉन इंपैक्ट प्रिंटर्स थे, ये हमारे दो तरीके के थे, इंकजेट प्रिंटर और लेजर प्रिंटर्स। अब इनके बारे में हम आगे डिटेल में देखेंगे, ठीक है। यहां तक क्लियर है आप सभी को? चलिए अब आ रही है वॉइस सभी को? चलिए चलिए चलिए, आ गई आ गई आ गई, ठीक है। देखिए प्रिंटर हमारे कौन से होते, प्रिंटर क्या काम करते हैं? प्रिंटर सदैव हमें हार्ड कॉपी प्रदान करता है, ठीक है। और printer always provides hard copy. Printer के प्रकार, टाइप ऑफ प्रिंटर, तो अगर आपसे एग्जाम में यह पूछे कि कितने प्रकार के प्रिंटर होते हैं तो हम एग्जाम बुक लगाएंगे आंसर दो। लेकिन अगर आपसे पूछे प्रिंट के, प्रिंट करने के आधार पर प्रिंटर के प्रकार, printer types based on printing, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तीन। क्लियर है यहां तक? हाँ बिल्कुल, सीआईएसएफ के लिए भी आप इस क्लास को ले सकते हैं। चलिए ठीक है, तो प्रिंटर हमारा हमेशा हार्ड कॉपी प्रदान करता है। प्रिंटर के प्रकार दो होते हैं, कौन कौन से होते हैं वो हमने यहां पे जान लिया, इंपैक्ट प्रिंटर और नॉन इंपैक्ट प्रिंटर। और आपके प्रिंटिंग, प्रिंट करने के आधार पर प्रिंटर के कितने होते हैं, कितने प्रकार होते हैं, तो आपके तीन प्रकार होते हैं, ठीक है। कौन कौन से होने हम आगे देखेंगे। चलिए अब देखिए प्रिंटर के प्रकार, तो जो हमने, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में चार्ट दिखाया उसी के आधार पर हम चलेंगे। कमेंट पर लोग थोड़ा कम ध्यान देंगे क्योंकि आज की क्लास थोड़ी मतलब ज्यादा अच्छी होने वाली है और इससे काफी क्वेश्चन फंसते हैं ना, तो आप ध्यान थोड़ा क्लास पर ही लगाइएगा। देखिए टाइप प्रिंटर के प्रकार, इंपैक्ट प्रिंटर हमने देखा था दो प्रकार होते हैं, एक इंपैक्ट प्रिंटर और एक नॉन इंपैक्ट प्रिंटर। इंपैक्ट कौन से होते हैं? छाप छोड़ने वाले, कागज के संपर्क में आने वाले। कौन से? Imprinters coming into the contact with paper, यानी कि ये जो प्रिंटर आपने देखा होगा कि जब आप तहसील में जाते हैं, तहसील जो हमारी होती है वहां पर जो टाइप होते हैं उसमें टाइपराइटर होता है, उसमें एक पेपर लगा हुआ होता है, वो खटखट करके आवाज करके उस पर हाल की हाल उस पर मतलब वो बटन पड़ता है और जिससे कि वो प्रिंट करता है, ठीक है।
तो वो तो आपके होते हैं impact printer. Non impact printer ये स्प्रे करने वाले, बिना कागज के संपर्क में आने वाले, sprayers without coming into contact with paper. आपसे क्वेश्चन कैसे पूछेगा, तो आपसे क्वेश्चन पूछ लेगा इनमें से छाप छोड़ने वाला प्रिंटर कौन सा है, तो छाप छोड़ने वाले कौन से हमारे इंपैक्ट प्रिंटर। क्लियर है सभी को? इसके बाद नॉन इंपैक्ट प्रिंटर स्प्रे करने के, स्प्रे के थ्रू हमारा कौन सा प्रिंटर प्रिंट करता है, तो वो आपका करता है नॉन इंपैक्ट प्रिंटर। ठीक है, या फिर आपसे पूछ लेगा कि कागज के संपर्क में आकर कौन सा प्रिंटर प्रिंट करता है, तो इंपैक्ट प्रिंटर। और जो, जो हमारे कागज के संपर्क में आए बिना काम करता है वो कौन सा होता है, नॉन इंपैक्ट प्रिंटर। क्लियर है? अब देखिए, अब हम पहले पढ़ेंगे इंपैक्ट प्रिंटर के जो भी हमारे सब पार्ट्स थे उनके बारे में। चलिए ठीक है, तो इंपैक्ट प्रिंटर, इंपैक्ट प्रिंटर हमारे कौन कौन से थे, तो इंपैक्ट प्रिंटर एक कैरेक्टर प्रिंटर और एक लाइन प्रिंटर, दो भागों में बटे होता है हमारा इंपैक्ट प्रिंटर। कौन कौन सा, कैरेक्टर प्रिंटर और लाइन प्रिंटर। क्लियर है? एक बार इसका स्क्रीनशॉट कोई लेना चाहे तो ले लेगा। क्लियर है यहां तक सभी को? चलिए, अब अभी हमने देखा कि कैरेक्टर प्रिंटर कौन से होते हैं, जो एक बार में एक अक्षर ही लिखते हैं और एक बार में एक अक्षर, एक बार में एक कैरेक्टर, एक अक्षर, एक एक करके लिखते हैं, है ना। और आपके लाइन प्रिंटर कौन से थे, जो एक बार में एक लाइन, एक बार में एक लाइन छापते हैं, जो एक लाइन। क्लियर है यहां तक सभी को? आपका BSF का सिलेबस एक बार स्टार्टिंग में जब पहली क्लास थी उसमें डिस्कस कर दिया गया है। अब आप जिन्होंने जिसे नहीं बताया आप एक बार उस वीडियो को देख लीजिएगा। क्लियर है? चलिए, अब हमारे जो इसमें हमने देखा कैरेक्टर प्रिंटर और लाइन प्रिंटर, तो सबसे पहले हम जानेंगे कैरेक्टर प्रिंटर के बारे में। कैरेक्टर प्रिंटर आपके कौन से होते हैं, तो जो एक बार में एक ही अक्षर टाइप करे वो आपका होता है character printer. One who types only one letter at a time. ये अब कैरेक्टर प्रिंटर के हमारे जो उदाहरण है और कौन-कौन से प्रिंटर आपके कैरेक्टर प्रिंटर के अंदर आते हैं उन्हें हम देखेंगे। ठीक है, वो क्या है, तो डीएमपी। डीएमपी की आपसे फुल फॉर्म पूछ लेगा कि डीएमपी प्रिंटर की फुल फॉर्म क्या होती है, तो वो होती है आपकी डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। यानी कि आपने देखा होगा कि हमारे जो रेलवे स्टेशन पर अगर आप टिकट कराने जाते हो या आप पोस्ट ऑफिस में पहले जो पोस्ट आती थी तो उसमें आपने देखा होगा कि जो प्रिंट होती है टिकट वो बिंदगी बिंदगी करके होती है, है ना, छोटी छोटी बिंदुओं से बने हुए होते हैं उनके कैरेक्टर। तो वही आपका होता है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर सबसे ज्यादा यूज होते हैं होने वाला प्रिंटर। इसमें एक रिबन लगी होती है, सबसे सस्ता और सबसे ज्यादा आवाज करने वाला होता है। कैसे? The most commonly used printer ribbon is attached, cheapest and loudest use in railway station and post office. तो जब हम आपने अभी आज भी अगर आप रेलवे स्टेशन पे टिकट कराने जाएंगे तो आप देखेंगे वो खटखट की आवाज करती है मशीन और उसी से आपकी ऐसे ऐसे करके आपकी टिकट बनती है। क्लियर है? चलिए, तो ये आपका डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर हो गया। कैसा होता है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर? तो ये देखेंगे आप कि ये आपका डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है। इस तरह से यहां पे बटन्स होते हैं और ये इस तरह से आपकी टिकट छपकर आपको निकल मिलती है। क्लियर है यहां तक? चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए एक बार, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। चलिए, हाँ हॉस्पिटल में भी यूज होता है बिल्कुल। चलिए इसके बाद डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर हो गया। फिर हम देखेंगे डीडब्ल्यूपी। डीडब्ल्यूपी प्रिंटर कौन सा होता है? तो ये आपका होता है डेजी व्हील प्रिंटर। इनकी आपसे सीधी सीधी फुल फॉर्म ही पूछ ली जाती है कि डीडब्ल्यूपी की फुल फॉर्म क्या है या डीडब्ल्यूपी ये क्या है, माउस है, प्रिंटर है या स्कैनर है या कीबोर्ड है, बताइए क्या है डीडब्ल्यूपी। तो आप उसका टिक लगा देंगे कि डीडब्ल्यूपी एक प्रकार का प्रिंटर है। ठीक है, चलिए सुमित भाई कह रहे हैं कि डॉट मैट्रिक्स ही क्यों नाम है, आपका नाम सुमित ही क्यों है, गोलू क्यों नहीं है? इस चीज का कोई लॉजिक है? आपका नाम गोलू क्यों नहीं है, सुमित ही क्यों है? तो इस चीज को समझो ना कि डॉट मैट्रिक्स नाम है तो है, अब उसे मैं बदल सकता हूं क्या उसके नाम को? नहीं ना। तो आप अपना पढ़ाई पर ध्यान दो। देखो अब डीडब्ल्यूपी, इनका क्या था कि ये धीमी गति से काम करते थे, स्लो वर्क, और टेक्स्ट प्रिंट, ये सिर्फ टेक्स्ट को ही हमारे प्रिंट कर सकते थे। कौन से होते हैं डेजी व्हील प्रिंटर? तो ये आपके डेजी व्हील प्रिंटर होते हैं। इस तरह से ये देखिए, एक बार एक बार आप देखेंगे इस तरह से इसमें ये गोल गोल प्रकार की एक चक्री टाइप की चलती थी, इससे आपकी इंक निकलती थी जिससे कि टाइप होता था। क्लियर है? चलिए इसके बाद हम देखेंगे जिंक प्रिंटर और जीको प्रिंटर। ये जितने भी हमने तीन टाइप पढ़े हैं, एक आपका डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर, एक आपका डेजी व्हील प्रिंटर और एक आपका जिंक प्रिंटर, ये तीनों ही आपके कौन से प्रिंटर के उदाहरण हैं? इंपैक्ट प्रिंटर के। ठीक है, तो जिंक प्रिंटर और zero ink printer, zinc printer को ही हम जीरो इंक प्रिंटर के नाम से भी जानते हैं। प्रिंटर यूज्ड विद कैमरा, आप लोगों ने देखा होगा कि आप लोग जब ताजमहल घूमने जाते हैं या सिकंदरा या कहीं भी आप टूरिस्ट पैलेस पे घूमने जाते हैं तो कुछ कैमरे वाले अपने गले में एक मशीन सी टांगे डोलते हैं और कहते हैं लाइए मैडम फोटो खींच दें आपका, ऐसे कहते हैं ना आपको। तो वो उनके पास एक मशीन होती है जो कहते हैं पांच मिनट में मिल जाएगा। आप कहोगे अरे हमारे पास टाइम नहीं है, कितनी देर लगेगी, कि बस पांच मिनट आप खड़े हो कि आपका फोटो आ जाएगा। तो वो कैसे आता है? उनके पास होता है आपका जिंक प्रिंटर। ये आप देखेंगे उन्होंने फोटो खींचा और इसमें लगा करके तुरंत के तुरंत इसमें प्रिंट हो जाता है कुछ ही टाइम पे। क्लियर है? चलिए। हम्म, ये तीनों हमारे किसके उदाहरण थे? इंपैक्ट प्रिंटर के। क्लियर है सभी लोगों को? एक बार थम करके बताएँगे। चलिए शुभम जी, आपको पीडीएफ अगर चाहिए तो आपको पीडीएफ आरडब्ल्यू ऐप पर जुनून बैच के अंदर मिल जाएगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम अब हम देखेंगे जो हमारे इंपैक्ट प्रिंटर में दो तरीके के प्रिंटर थे, एक कैरेक्टर प्रिंटर और एक लाइन प्रिंटर। तो ये तीनों तो हमने जाने कैरेक्टर प्रिंटर के उदाहरण, ठीक है। ये जो आपका है लाइन प्रिंटर, तो इसकी क्या खास बात थी, ये एक बार में एक लाइन को प्रिंट करते थे। जैसे आपने देखा होगा तहसील वगैरह में जो टाइपराइटर होते हैं वो एक बार में एक एक अक्षर करके, जब स्टाम्प पे टाइपिंग होती है तो वो एक बार में एक एक करके टाइपिंग होती है। लेकिन ये जो लाइन प्रिंटर थे ये एक बार में पूरी एक लाइन को ही प्रिंट करते थे, which prints one line at a time. ये आपके ये दो प्रकार के होते थे, कौन कौन से, एक चेन प्रिंटर और एक डेन, डेन, ड्रम प्रिंटर। क्लियर है? इनमें क्या होता था कि आज वर्तमान समय में इन दोनों का यूज बहुत ही कम होता है, और यूज कम होता है तो ये एग्जाम में भी ना के बराबर ही पूछे जाते हैं, मतलब पूछे ही नहीं जाते, ठीक है। तो ये हमारा हुआ इंपैक्ट प्रिंटर क्लियर, ठीक है। इसके बाद आपका आता है non impact printer. Non impact printer कौन कौन से होते हैं? चलिए, तो नॉन इंपैक्ट प्रिंटर आपके तीन भागों में बटे होते हैं। कौन कौन से? एक होता है आपका थर्मल प्रिंटर, एक होता है आपका इंकजेट प्रिंटर और एक होता है आपका लेजर प्रिंटर। कैसे कैसे क्या क्या काम होते हैं इनके, अब इसमें हम देखेंगे आगे। चलिए, तो सबसे पहले हम देखेंगे thermal printer, print page printer. जो हमने जाना था कि देखिए, जो हमने ये यहाँ पे जाना था कि प्रिंटर के प्रिंट करने के आधार पर तीन प्रकार के प्रिंटर होते हैं, है ना। प्रिंट करने के आधार पर कितने प्रकार के होते हैं? तीन। तो वो तीन प्रकार कौन कौन से होते हैं बताएँगे आप लोग एक बार। तो प्रिंट करने के आधार पर जो मैंने आपको बताया था वो आपके थे कौन कौन से, एक आपका हो गया लाइन प्रिंटर, एक हो गया आपका कैरेक्टर प्रिंटर और एक आपका होता है पेज प्रिंटर। तो अब हम पेज प्रिंटर के बारे में जानेंगे, जो कि आपका नॉन इंपैक्ट प्रिंटर में आता है। ये एक बार में एक पेज को सीधा सीधा प्रिंट करता है। आप लोग जब भी कभी कोई पीडीएफ प्रिंट कराने जाते हैं तो वो आपको सीधा एक बार में ही आपका पूरा प्रिंट निकल आता है। तो वो आपके होते हैं प्रिंट पेज प्रिंटर, जिनके बारे में हम अभी देखेंगे। ये आपके कितने प्रकार के थे नॉन इंपैक्ट प्रिंटर? तीन। तो सबसे पहले हम पढ़ रहे हैं थर्मल प्रिंटर। थर्मल प्रिंटर को आप लोगों ने देखा होगा कि जब आप लोग अपनी नानी के यहाँ जाते हो या कुछ लोग अपनी ससुराल जाते हैं तो बस में आपको बस कंडक्टर टिकट देता है, देता है टिकट। तो वो जो टिकट निकलती है वो भी एक प्रकार का प्रिंटर होता है उसके हाथ में। वो कौन सा प्रिंटर होता है? वो आपका थर्मल प्रिंटर होता है। कैसे?
थर्मल प्रिंटर क्या है? इसमें फोटोक्रॉनिक ग्लास का प्रयोग होता है। आपसे क्वेश्चन में पूछ लेगा कि थर्मल प्रिंटर में कौन से ग्लास का यूज होता है, तो इसमें थर्मोक्रॉनिक ग्लास का यूज होता है, फो-, फोटोक्रॉनिक ग्लास का यूज होता है। कैसे होते हैं देखिए, इस प्रकार का आपका जो आपको टिकट वगैरह मिलती है, या आपने देखा होगा जब हम एटीएम में जाते हैं तो हाँ बिल्कुल सही चौधरी अक्की भाई, कि जब हम एटीएम में जाते हैं तो आपको एटीएम से आप पैसे निकाल निकाल के लाते हो खटाखट खटाखट, उसके बाद वो आपको स्लिप देता है, लो भाई साहब अब इतने ही रह गए हैं तुम्हारे में और निकाल लो, ऐसे कहता है ना प्रिंटर वो एटीएम, तो वो चीज आपकी होती है, वो वो भी आपका यही यही होता है, ठीक है। इसके बाद आपको घर पे बिजली लाइट का बिल देकर जाता है कि लो आपने इस महीने इतनी इतनी लाइट यूज की है ना, तो उसे देख के किसी का पांच हजार का आ गया तो धक्का लग गया भाई साहब दिल को, लो अरे ये क्या हुआ, इतनी तो मैंने चलाई ही नहीं, चलाई नहीं भाई साहब पैसे भरो, ठीक है। तो वो चीज बिजली का बिल, बिल्कुल इन सभी चीजों में इसका यूज होता है। तो थर्मल प्रिंटर का यूज हमारा कहां कहां पर होता है? एक आपका होता है एटीएम में, एटीएम स्लिप मिलती है हमें, है ना। एक आपका होता है बस की टिकट, बस की टिकट, है ना, या फिर एक और हमारे क्या आता इलेक्ट्रिसिटी बिल, इलेक्ट्रिसिटी जो बिल हमें मिलता है, तो वो सभी आपके कौन से प्रिंटर होते हैं? Thermal printer. क्लियर है यहां तक सभी को? हाँ बिल्कुल, हाँ पेट्रोल पंप पे भी बिल्कुल। इसी तरह से आप लोगों को अपना दिमाग लगाना है कि अगर एग्जाम में कभी कुछ मतलब अटके भी पूछता है, वैसे पूछेगा नहीं, तो बस हमें कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए कि उसका यूज आखिर है क्या, ठीक है। बाकी उदाहरण तो बहुत हो सकते हैं। वेरी गुड, चलिए बहुत अच्छे। तो थर्मल प्रिंटर क्लियर है सभी को? एक बार थम कर देंगे, और अगर किसी को स्क्रीनशॉट लेना है या साफ नहीं दिख रहा है तो एक बार स्क्रीनशॉट ले लेंगे। इंकजेट प्रिंटर, ठीक है। तो नेक्स्ट हमारा कौन सा है? Inkjet printer. इनमें क्या होता है? इनमें इंक भरी हुई होती है और एक कार्ट्रिज लगी होती है। नोजल से इंक, नोजल से इंक को कागज पर फेंका जाता है और ये सबसे अच्छे प्रिंटर होते हैं। Cartridge is loaded with ink, ink is thrown on the paper from the nozzle, best printer. ये क्या होते हैं? ये आपके ऐसा हम जान सकते हैं कि एक कलर प्रिंटर होते हैं एक तरीके के, ठीक है। पेज प्रिंटर किसमें काम आता है भैया? पेज प्रिंटर पेज को प्रिंट करने में काम आता है, ठीक है। अब ये आपके दे, ये देखिए आपको इसमें दिख रहा होगा कि ये कलर्ड प्रिंटर के रूप में एक तरह से काम करते हैं। इसमें कलर अलग अलग कलर की इसमें स्याही भर दी जाती है, है ना, और वो उस प्रकार से फिर आप कलर्ड कलर जो प्रिंट होता है हमारा वो आता है। इनका यूज आजकल में बहुत ज्यादा किया जाता है, ठीक है। चलिए वेरी गुड, चलिए क्लियर है यहाँ तक इंकजेट प्रिंटर तक आप सभी को? ये सबसे अच्छी क्वालिटी के प्रिंटर के तौर पे भी जाने जाते हैं। इसके बाद हम देखेंगे लेजर प्रिंटर। लेजर प्रिंटर का यूज हम लोग मतलब सबसे ज्यादा करते हैं। एक तरह से ये क्या होता है, ये आपको ब्लैक एंड व्हाइट, जैसे आपको इंकजेट प्रिंटर अलग अलग कलर कलरफुल कलर प्रिंट निकालने के यूज में हो रहा था, इसी तरह से आपका ये लेजर जो प्रिंटर होता है ये आपका ब्लैक एंड व्हाइट आपको प्रिंट देता है। कैसे? तो इसके अंदर एक सूखा पाउडर भरा होता है जिसे हम टोनर का प्रयोग किया जाता है, यूजिंग ड्राइंग पाउडर टोनर। इसके अंदर एक हमारी कार्ट्रिज होती है जिसके अंदर यही मतलब आपका सूखा पाउडर भरा हुआ होता है, वो आपका लेजर प्रिंटर कहलाता है। ये आप लोगों ने सभी ने नॉर्मली देखा होगा। क्लियर है? देखिए लेजर की मैंने आपको कल भी फुल फॉर्म बताई थी, light amplification by estimated emission for radiation. ये आपकी एग्जाम में सीधी सीधी पूछ ली जाती है, चाहे जीएस में या आपके कंप्यूटर वाले सेक्शन में, है ना। तो ये चीज इसे ध्यान रखेंगे, लेजर की फुल फॉर्म और लेजर प्रिंटर कौन सा होता है, तो ये होता है, ठीक है। हाँ वही बिल्कुल। चलिए आगे बढ़ेंगे। एक हमारा होता है dye sublimation printer. Dye sublimation printer का क्या काम होता है, तो ये आपका कपड़ों पर प्रिंट करने के लिए किया जाता है इसका यूज। आपने देखा होगा जो हमारी इंडिया क्रिकेट टीम है उस पर आगे धोनी, पीछे सात नंबर, ये चीजें लिखी होती है ना, तो वो कौन से प्रिंटर से कपड़ों के पीछे छपाई होती है, तो वो आपकी होती है डाई सब्लिमेशन प्रिंटर के प्रिंटर पर, है ना। ये आपको दिख रहा होगा इस तरह से। चलिए वेरी गुड, यहां तक क्लियर है आप सभी को? एक बार बताएंगे। चलिए एक बार सभी लोग थम करके बताएंगे, हाँ सर यहां तक क्लियर है हमें। एक बार आप सभी लोग बताएंगे थम करके कि हाँ सर हमें क्लियर है। Non impact printer, impact printer कौन कौन से होते हैं, कैरेक्टर प्रिंटर कौन कौन से होते हैं, वो सब चीजें क्लियर है ना। चलिए प्रिंटर के प्रकार दो, कौन कौन से, नॉन इंपैक्ट, इंपैक्ट और नॉन इंपैक्ट। इंपैक्ट के अंदर कौन कौन से थे हमारे, कैरेक्टर प्रिंटर, और कैरेक्टर और लाइन। कैरेक्टर के दो पार्ट मैंने बताए, डीडब्ल्यूपी और डीटीपी, ठीक है। इसी तरह से हम नॉन इंपैक्ट के अंदर ये सभी हमारे नॉन इंपैक्ट प्रिंटर के उदाहरण थे। कौन कौन से, एक थर्मल प्रिंटर, एक आपका इंकजेट प्रिंटर और एक आपका लेजर प्रिंटर। ये मैंने आपको अलग से इसके बारे में जानकारी दी, ठीक है। अब स्पीड, जो हमारे प्रिंटर की स्पीड होती है जब हम उसे खरीदने जाते हैं या कुछ, तो इसकी स्पीड कैसे नापी जाती है, तो वो क्या होती है, स्पीड यूनिट पर प्रिंटर। तो उसे तीन तरह से देखा जाता है। कैसे, एक देखा जाता है सीपीएस, यानी कि कैरेक्टर पर मिनट, ये कितने अक्षर पर मिनट में छाप सकती है, ठीक है। दूसरा आपका होता है एलपीएम, लाइन पर मिनट, मतलब एक मिनट में कितनी लाइनें छाप सकती है। और तीसरा आपका होता है पीपीएम, मतलब पेपर या फिर पेज पर मिनट, कितने पेज या कितना पेपर ये एक मिनट में छाप सकती है। क्लियर है यहां तक? इसके बाद किसी प्रिंटर की गुणवत्ता उसके डीपीआई से पता चलती है। अब ये डीपीआई क्या बीमारी है भैया? तो डीपीआई आपकी होती है डॉट्स पर इंच। क्या होती है? डॉट्स पर इंच। क्लियर है यहां तक? डीपीआई क्या होती है हमारी? Dots per inch. The quality of a printer is determined by its DPI. DPI की फुल फॉर्म क्या हो गई? Dots per inch. Resolution of printer, अगर आपसे पूछ ले रेजोल्यूशन ऑफ प्रिंटर और चार ऑप्शन दे देगा तो आप उसका आंसर लगाएंगे डीपीआई, यानी कि डॉट्स पर इंच। ठीक है, एक बार आप सभी लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे और जो लोग नोट्स बना रहे हैं वो नोट्स बना लेंगे। मैं साइड हो जाता हूं एक मिनट के लिए। क्लियर है यहां तक सभी को? एक बार पीछे का मैं दिखा देता हूं इसका स्क्रीनशॉट, ये देखिए नॉन इंपैक्ट प्रिंटर हमारे तीन, थर्मल, इंकजेट और लेजर। ये आपका थर्मल प्रिंटर हो गया, ठीक है, ये आपका इंकजेट प्रिंटर हो गया, ये आपका लेजर प्रिंटर हो गया, ये आपका डाई सब्लिमेशन प्रिंटर हो गया। इसके बाद हमने बाकी चीजें जानी प्रिंटर के बारे में। क्लियर है यहां तक सभी को? चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं अपने। देखिए इसके बाद कुछ और जानकारी, तो वो है आपके मोनो प्रिंटर। मोनो प्रिंटर क्या चीज है? मोनो प्रिंटर जो सिर्फ एक रंग में प्रिंट करते हैं, जो सिर्फ एक ही रंग में प्रिंट करते हैं उन्हें हम मोनो प्रिंटर भी कहते हैं। ठीक है, ठीक है। उसके बाद that print is only one colour. और कलर प्रिंटर आपके कौन से होते हैं? ये एक से अधिक रंग में प्रिंट करते हैं। ठीक है, चलिए इसके बाद हम देखेंगे यहां पे हमारे जो प्रिंटर थे वो एक तरह से कंप्लीट हो गए सभी प्रकार के। ठीक है, इसके बाद हम देखेंगे तो प्लॉटर। प्लॉटर क्या है आपका? प्रिंटर आपका आउटपुट डिवाइस के अंदर आता है, सभी को पता है। प्लॉटर, प्लॉटर भी एक प्रकार का आपका आउटपुट डिवाइस है। क्या है ये प्लॉटर? आउटपुट डिवाइस। ठीक है, अब देखिए यह एक आउटपुट डिवाइस है जिसका प्रयोग बड़ी ड्राइंग या चित्र जैसे नक्शे, कंस्ट्रक्शंस, प्लान्स, बैनर, मैकेनिकल वस्तु की ब्लूप्रिंट, कैड कैम आदि के लिए करते हैं। मतलब क्या है इसका? तो प्लॉटर का यूज हम कब करते हैं? आपने देखा होगा बैनर बनते हैं बड़े बड़े, है ना, तो जो बहुत बड़े बड़े बैनर बनते हैं उन्हें हम उस पर तो प्रिंट कर नहीं सकते अब नॉर्मली प्रिंटर पे, तो उसके लिए आपका प्लॉटर का यूज होता है। या आपने देखा होगा कि मूवी वगैरह में दिखाते हैं कहीं पे कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, बिल्डिंग बननी है, तो वहां पे इंजीनियर अपनी बड़ी सी टेबल पे एक चार्ट लेकर के खड़ा होता है और देख रहा होता है कहां पे क्या, तो वो सब उस प्रकार के जो नक्शे होते हैं, देखिए नक्शे, कंस्ट्रक्शन के काम के लिए, बैनर, मैकेनिकल वस्तु की ब्लूप्रिंट, जब आपकी जैसे कार बनाई जाती है, है ना, या आपका फोन बनाया जाता है, उसका एक ब्लूप्रिंट तैयार किया जाता है, तो उस ब्लूप्रिंट का जो वो बनता है पूरा नक्शा, वो सब चीजें किससे बनती है? हमारी प्लॉटर से। कैड कैम आदि के लिए करते हैं। कैड कैम क्या है अब? तो कैड कैम आपका होता है कंप्यूटर एडेड डिजाइन। ये सॉफ्टवेयर होते हैं कैड और कैम। कैम की फुल फॉर्म क्या होगी? Computer aided manufacturing. इन दोनों ही सॉफ्टवेयर का यूज हम नक्शे बनाने में या फिर ये जो भी हमारे मैकेनिकल वस्तुओं का ब्लूप्रिंट वगैरह बनाने के में करते हैं। ओके अमित भाई, जय साई राम जी भैया, अब आप क्लास पे ध्यान दीजिए। यह आपका एक आउटपुट डिवाइस है जिसका प्रयोग बड़ी ड्राइंग या चित्र के नक्शे वगैरह बनाने के लिए करते हैं। It is an output device which is used for large drawings और drawings such as maps, construction plans, banners, blueprint of mechanical objects, CAD, CAM, ETC. Clear है सभी को? चलिए स्क्रीनशॉट ले लेंगे एक बार इसका भी, लीजिए एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे, प्लॉटर होता क्या है, बाकी इसे और हम आगे जानेंगे, ठीक है। हाँ कोई दिक्कत नहीं है, आप एग्जाम हिंदी में तो टाइपिंग इंग्लिश में कोई दिक्कत नहीं है। चलिए, हाँ वनडे एग्जाम है। चलिए चलिए क्लियर है यहां तक। अब हम आगे देखते हैं कि ग्राफिकल उच्च स्तरीय प्रिंटिंग करने के लिए प्लॉटर का यूज होता है। क्यों होता है कि ग्राफिकल जो उच्च स्तरीय मतलब हाई क्वालिटी की जो प्रिंटिंग होती है हमारी, उन उसके लिए आपका प्लॉटर का यूज होता है। प्लॉटर आपके दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के? दो प्रकार के। There are two types of plotter used for graphical high level printing. तो दो प्रकार के कौन कौन से होते हैं वो आपके होते, एक होता है आपका फ्लैट बेड प्लॉटर। कौन सा होता है? Flat bed plotter. देखिए ये जो है इनका क्या काम होता है, ये आपका एक आकार में छोटे होते हैं, आकार में छोटे यानी कि कम जगह घेरते हैं, वजन भी कम होता है, वही चीजें है ना। और आपका इसमें जो कागज या फिर पेपर जो भी इसमें यूज होता है वह सीमित होता है, सीमित यानी कि लिमिटेड होता है, ठीक है। चलिए प्लॉटर क्या है आपका? फ्लैट बेड प्लॉटर। ये आकार में छोटे होते हैं, इन्हें हम टेबल पे या अपने पास में रख के इन पे काम कर सकते हैं नॉर्मली, ठीक है। चलिए एक बार आप सभी बताएंगे आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है।
ठीक है, चलिए, तो आपको फ्लैट बेड प्लॉटर क्लियर हुआ। इसके बाद जो हमारा सेकंड होता है वो आपको होता है ड्रम प्लॉटर। तो ड्रम प्लॉटर क्या चीज है? ड्रम प्लॉटर ये आप देख रहे होंगे, इसमें काफी बड़े आकार के जो हमारे बैनर होते हैं, बड़े बड़े साइज के जो बैनर होते हैं, है ना, वो आपके इसमें लगाए जाते हैं। ड्रम प्लॉटर आकार में काफी बड़े होते हैं, आकार में बड़े यानी कि साइज में बड़े, और इनके जो कागज या फिर जो भी इसका पेपर होता है उसका साइज भी अनलिमिटेड होता है, साइज असीमित, कोई फिक्स साइज नहीं होता। आप लोगों ने देखा होगा कि हम जब हमारे चौराहे पर या कहीं पर भी हमारे बैनर लगे होते हैं तो कहीं पर इतना बड़ा बैनर होगा या कहीं पर बहुत ही बड़ा बैनर होगा कि नेता वगैरह, नेता लोग वगैरह लगाते हैं कि इनके जन्मदिन पर इनको पप्पू भैया को बहुत बहुत बधाई, पप्पू हलवाई के जन्मदिन पर बहुत बहुत बधाई, बधाई, है ना। तो वो जो बैनर होते हैं वो इसी से बनते हैं आपके, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक प्लॉटर का क्या काम होता है? देखिए अब मैं आपको रियल प्लॉटर दिखाता हूं, इससे भी बड़ा प्लॉटर। ये देखिए, ये आपके जो मूवी वगैरह के, आप जब थिएटर में मूवी देखने जाते हैं तो वहां पे बड़ा सा आपका एक लगा होता है कि, अ, मतलब नागिन वगैरह जो भी आपकी मूवी होती है उनके जो बैनर हमारे लगे होते हैं वो आपके प्लॉटर से ही बनते हैं, जैसे कि ये महाजन बना रहे हैं। देखिए क्लियर है सभी को? देखिए साफ बिल्कुल क्लियर क्लियर दिख रहा होगा ड्रम प्लॉटर क्या होता है। देखिए साइज में कितना बड़ा है और इसमें जो पेपर यूज हो रहा है वो कितना बड़ा है, है ना। तो, तो इसका यूज ये होता है, ठीक है। चलिए अब हम देखेंगे, यहां तक हमारा हो गया प्लॉटर, ठीक है। अब देखिए, अब हम देखेंगे कुछ डिवाइस इनपुट और आउटपुट दोनों का काम करती हैं। हमने अभी तक आपका इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस दोनों ही अपनी कंप्लीट कर लिए हैं, क्लियर है। अब हम देखेंगे कि कुछ डिवाइसेस ऐसी होती हैं जो इनपुट और आउटपुट दोनों का काम करती हैं, तो वो कैसे करती हैं? प्रोजेक्ट नहीं, प्लॉटर के बारे में बताने वाले थे जो कि मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अब आप देखेंगे कुछ डिवाइस इनपुट और आउटपुट दोनों का काम करती हैं। कौन सी? एक एटीएम हुई हमारी, एक हमारा हेडसेट या हेडफोन होता है जो, है ना, टच स्क्रीन होती है, फैक्स मशीन होती है या फिर मॉडम होता है। कैसे कैसे काम करती हैं उसे मैं आपको अभी हम इसे आगे देखेंगे, ठीक है। चलिए देखिए एटीएम, सबसे पहले एटीएम हमारे क्या है? एटीएम हमारी एक प्रकार की इनपुट और आउटपुट दोनों मशीन है। कैसे, उसे दो एग्जांपल से बताऊंगा आपको मैं। क्या है ये? इनपुट प्लस आउटपुट दोनों, इनपुट प्लस आउटपुट।
अब इसे सादा शब्दों में आप समझना कि जो एटीएम है उसमें आप, आपको पैसे निकालने हैं, तो आपने वहां पे बटन में, बटन के थ्रू आपने नंबर डाला अपना, दस हजार सेविंग अकाउंट है, ये सब चीजें हम डालते हैं ना, तो वो हम बटन दबा के उसे क्या दे रहे हैं, इनपुट। एक तरह से वो कीबोर्ड की तरह ही तो काम कर रहे हैं ना उसके बटन, और कीबोर्ड हमारे क्या था, इनपुट डिवाइस। लेकिन वो हमसे कह देता है कि भाई साहब आपके खाते में पैसे है ही नहीं है, दूं कहां से आपको। तो वो जो आपको स्क्रीन पे लिखा आ रहा है कि आपका अकाउंट पूरी तरह से खाली है, तो स्क्रीन हमें दिखा रही है, स्क्रीन किसका काम कर रही है, मॉनिटर का। तो स्क्रीन आपकी हो गई मॉनिटर, और मॉनिटर होता है आउटपुट डिवाइस। तो ये आपका इनपुट और आउटपुट डिवाइस दोनों है। देखिए ये आपके बटन्स हैं, देखिए ये आपके बटन्स हैं और ये आपकी स्क्रीन है। बटन आपका किसका काम कर रहे हैं, इनपुट का, और आपकी स्क्रीन किसका काम कर रही है, आउटपुट का। और जो सबसे और जो आपका सबसे अच्छा आउटपुट का काम होता है इसमें, वो वो होता है जब आपको यहां से खचाखच खचाखच नोट गर्मा गर्म निकल के मिलते हैं, है ना। तो नोट आपको क्या हो रहा है, मिल रहे हैं, यानी कि हमें परिणाम मिल रहा है, तो वो भी आपका आउटपुट डिवाइस हो गया। एक तो एग्जाम्पल हम ये समझ गए, इस तरह से इनपुट आउटपुट दोनों है। एक और किस तरह से इनपुट आउटपुट दोनों है कि आजकल आप बैंकों में देखेंगे कि एटीएम के दो दो तरह से यूज होते हैं। पहले क्या होता था कि हम पैसे जमा निकालने हैं तो एटीएम से निकाल लेंगे, लेकिन जमा करने के लिए हमें बहुत ज्यादा लाइन लगानी होती थी एटीएम में। लेकिन अब क्या होता है कि हमारे इस प्रकार के एटीएम डिजाइन किए जा रहे हैं कि उनमें हम पैसे निकाल भी सकते हैं और जमा भी कर सकते हैं मशीन में ही। कैसे? तो वही यहां से आप अपने एटीएम वगैरह लगा के यहां यहां पर ही आप अपने पैसे अगर जमा करने हैं तो उसमें रख देंगे, और अगर आपको निकालने हैं तो इससे निकाल लेंगे। क्लियर है यहां तक? तो हम पैसे डाल भी रहे हैं और निकाल भी रहे हैं, तो ये आपका क्या हो गया, इनपुट और आउटपुट दोनों डिवाइस हो गई। ठीक है, चलिए सोनू भाई मैं प्रोजेक्टर के बारे में कल की क्लास में बता चुका हूं, एक बार आप उस क्लास को देख लीजिए। ठीक है, हाँ आप रुपए भी जमा कर सकते हैं सूरज भाई, बिल्कुल ठीक है। तो एटीएम हमारा इनपुट आउटपुट दोनों हो गया, क्लियर है यहां तक। अब हम देखेंगे हेडसेट या फिर हेडफोन के बारे में। तो हेडसेट और हेडफोन ये भी हमारा इनपुट और आउटपुट दोनों है, इनपुट प्लस आउटपुट, है ना। अब कैसे ये इनपुट आउटपुट दोनों है, तो इससे तो हम गाने सुनते हैं हेडफोन से, और इस माइक से हम बोलते हैं, है ना, इससे हमारी आवाज जाती है। या हमारा ईयरफोन हो गया, जब हम बात करते हैं गाने सुनते हैं तो हमारी गान कानों में आवाज आ रही है, है ना, या फिर हम बात करते हैं, है ना, तो जो हमारा माइक वहां पे लगा होता है उससे हम करते हैं हेलो आवाज आ रही है, इस तरह से हम करते हैं ना, तो वो चीज आपकी होती है ईयरफोन। उसमें वहां से हमारी आवाज जा रही है माइक से, और हम वो कहते हैं हाँ आ रही है धीरे बोलो, है ना, वो चीज, तो वो आपकी क्या होती है ईयरफोन। ठीक है, वहां से हमारी आवाज आती है और वहां से जाती है, तो ये आपका हो गया हेडफोन या फिर ईयरफोन। ठीक है, ये भी आपकी क्या होती हैं, इनपुट और आउटपुट दोनों डिवाइस होती हैं।
ठीक है, चलिए, है ना, ये हो गया आपका। इनसे क्वेश्चन कैसे पूछेगा आपको, ये रीजनिंग में भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। कैसे? आपको तीन डिवाइस दे देगा, इनपुट, इनपुट और आउटपुट दोनों मिक्स वाली, एक दे देगा सिर्फ इनपुट या सिर्फ आउटपुट। आपसे कहेगा इन चार में से एक भिन्न पहचानो, यानी कि अलग वाली को पहचानो, तो आपको इसके बारे में जानकारी होगी तभी तो आप पहचान पाएंगे। एक उसने दे दिया मान लो आपको एटीएम, एक उसने दे दिया आपको हेडसेट, और तीसरा उसने आपको दे दिया फैक्स मशीन, है ना, या है ना। तो उसमें से आप एक को अलग पहचानने के, क्योंकि इनका यूज दोनों तरह से किया जाता है और वो सिर्फ इनपुट आउटपुट की तरह से होती है। अब हम आते हैं फैक्स मशीन पर, तीसरा। तो फैक्स मशीन भी हमारी एक प्रकार की क्या होती है, इनपुट और आउटपुट दोनों, इनपुट प्लस आउटपुट दोनों। कैसे? तो देखिए ये हमारे पुराने जमाने में, पुराने टाइम पर यूज की जाती थी। एक आपने देखा होगा इस तरीके का प्रिंटर, ये फैक्स डिवाइस हो गई आपकी, फैक्स मशीन हो गई। एक आपने देखा होगा आप फोटो स्टेट कराने जाते हैं जब, तो एक बहुत बड़ी मशीन होती है उसके पास, उसी से वो फोटो स्टेट भी कर देते हैं, उसी से वो स्कैनिंग भी कर देते हैं, और उसी से वो आपका क्या करते हैं, प्रिंट भी कर देते हैं। तो स्कैनर हमारे क्या था, एक प्रकार का इनपुट डिवाइस, और हमें प्रिंट मिल रहा है, प्रिंटर हमारे क्या था, आउटपुट डिवाइस। तो ये दोनों चीजों का मिक्सचर होती है हमारी फैक्स मशीन। चलिए अब आ, अब आप एक बार सभी लोग बताएंगे कि आपको यहां तक क्लियर है या नहीं है। हमारी input devices कंप्लीट हो गई, output devices कंप्लीट हो गई, और आपकी इनपुट और आउटपुट जो बोथ डिवाइसेस थी वो कंप्लीट हो गई। ठीक है, अब एक बार आप सभी लोग थम करके बताएंगे कि आपको यहां तक क्लियर है। चलिए very good, Shweta, Tushar, Arjun, Sanjay, Puneet, Arvind, Abhishek, Sameer, Soni Singh, Sonu, Rajnikant, चलिए नेहा, ओके, अब्दुल भाई, चलिए ठीक है। अब कल एक भाई ने मुझसे कहा था कि सर इनपुट और आउटपुट डिवाइस का एक आप चार्ट बना लाइएगा, है ना, जिससे कि हमें मेहनत ना करनी पड़े और हमें सीधी सीधी परसी परसाई थाली मिल जाए। तो भैया वो भी आपके लिए ले आए हैं, आप परेशान मत होइए, ठीक है। तो ये लीजिए, एक बार आप सभी लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे अच्छे से, और फिर इसमें इनपुट और आउटपुट दोनों डिवाइस आपकी दी हुई है। बढ़िया, है ना। अब देखिए इसमें आप देखेंगे ये इनपुट, ये एरो गया हुआ है ऊपर, ये आपकी इनपुट डिवाइस है कि biometric sensor, scanner, webcam, track ball, microphone, mouse और कीबोर्ड, ठीक है। इसी तरह से आपका ये आपके आउटपुट डिवाइस है ब्लू में, monitor, printer, headphone, GPS, plotter, speaker, screen और प्रोजेक्टर, ठीक है। और ये आपके जो इनपुट और आउटपुट दोनों बोथ जो मैंने अभी आपको बताई कि VR, USB, touch screen, fax machine, digital camera, ये चीजें आपकी दोनों हैं। क्लियर है? अच्छा अब इसे स्क्रीन से हटा दो, ठीक है। ये आपने स्क्रीनशॉट ले लिया एक बार, फिर से बता दीजिए भाई। देखो ये आपके कीबोर्ड, ये देखिए इनपुट, ये आपको सिर्फ इसका फोटो लेना है। ये आपको जितना भी हमने पढ़ा एक शॉर्ट फॉर्म में मैंने आपको चीजें दिखा दी हैं। क्या कि कीबोर्ड आपका ये गया, माउस ये, ये आपके इनपुट जो ऑरेंज कलर में है ये आपके input devices है, ब्लू कलर में output devices हैं, और जो बोथ है हमारी वो ग्रीन कलर में है। ऐसे ही यहाँ पे ये आपके आउटपुट डिवाइस, वन मिनट, ये आपके output devices हैं। देखिए प्रिंटर, प्लॉटर है ना, मॉनिटर, स्पीकर और प्रोजेक्टर। और ये आपके इनपुट डिवाइस हैं, scanner, microphone, keyboard, mouse, web camera, barcode scanner, ये सब चीजों के बारे में हमने जाना था। टच स्क्रीन हुआ आपका है ना, या फिर हेडसेट हुआ ये, और ये आपकी क्या हो गई, बोथ डिवाइसेस हो गई है ना। चलिए क्लियर है यहां तक सभी को? नहीं भाई संडे को आपकी क्लास नहीं होगी। एक चीज मैं और आपको डिस्कस कर दूं कि आप लोगों के कमेंट होते हैं क्लास के बाद कि सर आप संडे को एक बड़ी क्लास मतलब 40-50 क्वेश्चन की प्रैक्टिस करा दीजिए। आप लोग अगर जैसे मैं जो डेली में आपको प्रैक्टिस करा ही रहा हूं, अगर आप कहेंगे उन्हें बंद करके वहां पे करा देंगे, लेकिन बात वही है। तो मैं आपको जब डेली को प्रैक्टिस करा रहा हूं तो उसकी अभी नीड नहीं है। जब हमारा सिलेबस कंप्लीट होने वाला होगा और हमें नीड लगेगी तो फिर आपके लिए वो भी कराया जाएगा, ठीक है। अब हमारा ये आपने स्क्रीनशॉट ले लिया, अब हम आते हैं अपने टेस्ट योर सेल्फ की तरफ, ठीक है। हाँ अभी आप जो मैं डेली 10 चुनिंदा बेस्ट से बेस्ट क्वेश्चन लेकर आता हूं उन्हें आप करिएगा, उसके बाद मैं आपको बाद में उन्हें भी कराऊंगा, उसके लिए आप परेशान मत होइए, है ना। अभी आप देखेंगे टेस्ट योर सेल्फ। आज के टेस्ट योर सेल्फ के लिए सभी लोग तैयार है? थम करके बताएंगे एक बार। चलिए, हाँ पुनीत भाई वो लगेगा बाद में। चलिए क्लियर है, आगे बढ़े, थम करके सभी लोग बताएंगे एक बार। चलिए हमारा पहला क्वेश्चन है कि कीबोर्ड, कीबोर्ड पर पाए जाने वाले अक्षरों या फिर अंकों और प्रतीकों को कहते हैं। The letters, numbers and symbols found on the keyboards are called, बताइए क्या कहते हैं उन्हें। और ये क्वेश्चन आपसे सिंडिकेट बैंक क्लर्क 2010 में पूछा जा चुका है, ठीक है। ज्यादातर लोग बहुत अच्छा आंसर दे रहे हैं सी, वेरी गुड। तो इसका सही आंसर क्या होगा आपका, कुंजियां या कैरेक्टर कहा जाता है। आपको मैं दोनों चीजें लेकर आया हूं। एक्चुअली था क्या कि एग्जाम में दो क्वेश्चन पूछे गए थे, एक में आपको कुंजी ऑप्शन दिया गया था, एक में कैरेक्टर। तो मैं आपको चाहता तो दो क्वेश्चन सेम ले आता, सिर्फ ऑप्शन चेंज कर देता, लेकिन उसका कोई मतलब नहीं था, इसलिए मैंने आपको स्लैश लगा करके दो एक ही चीज से मतलब दो हमारे वो हो गए काम, है ना। तो अगर आपका कुंजी आए तो भी सही है, कैरेक्टर आए तो भी सही है। इंग्लिश में कीज या कैरेक्टर जो भी होगा हमारा सही होगा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ेंगे। तो नंबर पैड का डायरेक्शन एरो के रूप में प्रयोग करने के लिए ब्लैंक कुंजी प्रेस की जाती है, बताइए। To use the number pad as a directional arrow the blank key is pressed, number lock, caps lock, arrow lock या फिर शिफ्ट। ये क्वेश्चन आपसे यूपीपीसीएल एपीएस 27 सितंबर को पूछा जा चुका है, बताइए। बहुत बढ़िया, इसका भी आंसर बहुत अच्छा दे रहे हैं लोग। आप लोगों को याद होगा, और जिन लोगों ने हो सकता है जो लोग गलत आंसर दे रहे हैं इसका, तो हो सकता है उन लोगों ने वो क्लास ना देखी हो। तो मैं पहले तो आप सभी से कहूँगा कि जिन लोगों ने पहले की क्लासें नहीं देखी हैं, वो प्लेलिस्ट बनी हुई है, उन सभी क्लासों को देख लीजिएगा एक बार, क्योंकि सभी चीजें क्या होती हैं एक दूसरे से लिंक होती हैं, है ना। अब ये क्वेश्चन पहले से पहली क्लास से लिंक है, तो इसलिए इसका बिल्कुल सही आंसर है ए। मैंने आपको कीबोर्ड में ला करके दिखाया था, बताया भी था, जो हमारी न्यूमेरिक कीबोर्ड न्यूमेरिक बटन होते हैं, जो हमारे जो नंबर लॉक से ऑन ऑफ होते हैं, तो अगर हम उसे ऑफ कर देंगे तो हमारे क्या होता है, एरो सी से हमारा काम करने लगता है, और जब हमारा वो ऑन होता है तो फिर हमारे न्यूमेरिक बटन जैसे नाइन एट सेवन वो वाले टाइप होने लगते हैं। वेरी गुड, सभी का आंसर बिल्कुल सही आ रहा है। चलिए नेक्स्ट, और ये क्वेश्चन आपका यूपीपीसीएल में पूछा जा चुका है। कंप्यूटर कीबोर्ड में शिफ्ट और प्रिंट स्क्रीन कीज को क्या कहते हैं, बताइए। What are the shift and print screen keys in a computer keyboard called? कोई दिक्कत नहीं, क्वेश्चन समझने में टाइम लग जाता है, टाइम लीजिए, टाइम अभी आपके पास है तो लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। दो मिनट लेट ही तो कमेंट होगा, नहीं भी होगा कमेंट, आपको अपने मन में सोचो कि क्या मुझे इसका आंसर आ रहा है या नहीं आ रहा है। कमेंट करने से कोई बहुत बड़ा वो नहीं होगा, बस आप अपने मन में आपको आंसर आना चाहिए। दो मिनट लगे, चार मिनट लगे, कोई दिक्कत नहीं है। क्या लोग क्या आंसर दे रहे हैं इसका? ए ए ए ए डी। चलिए, तो कंप्यूटर कीबोर्ड में शिफ्ट और प्रिंट स्क्रीन कीज जो मैंने आपको बताया था, इसका इसका यूज हम स्क्रीनशॉट लेने के लिए करते हैं। तो ये आपकी क्या थी, स्पेशल पर्पस कीज थी। नेविगेशन कीज हमारी कौन सी थी, तो जो हमारे एरो थे, है ना, और जो एंड होम, ये वाली हमारी क्या थी, एंड बटन था, होम बटन था, ये हमारी क्या थी, ये हमारी नेविगेशन कीज थी, है ना। और फंक्शन कीज हमारी कौन सी थी, एफ वन एफ टू वाली हमारी फंक्शन कीज थी, एफ थ्री वाली ये हमारी फंक्शन कीज थी। जो स्पेशल पर्पस, जो किसी स्पेशल उसके लिए यूज की जाए वो स्पेशल पर्पस कीज थी हमारी प्रिंट स्क्रीन की। और आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि प्रिंट स्क्रीन की का यूज कौन से बटन के साथ किया जाता है, तो वो आपका किया जाता है शिफ्ट के साथ। और आप लोग देखेंगे यूपीपीसीएल वाले बच्चे कि जेई 2019, मैंने अभी तक आपको काफी क्वेश्चन कराए, करीब 100 प्लस हम क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं। तो यूपीपीसीएल वाले बच्चे थोड़ा ध्यान से देखेंगे कि सभी क्वेश्चन हमारी क्लास से ही फंस रहे हैं सीधा सीधा, ठीक है।
तो आगे बढ़ेंगे अब हम अपने चौथे क्वेश्चन की तरफ। उस कुंजी को क्या कहते हैं जो कंप्यूटर की मेमोरी, सूचना और स्क्रीन कैरेक्टर्स को मिटा या इरेज कर देती है? एडिट, डिलीट, आउट या ट्रस्ट, बताएं। What is the name of the key that erases और erases the computer's memory information and screen character, बताइए। एडिट कहते हैं, डिलीट कहते हैं, आउट कहते हैं या ट्रस्ट कहते हैं? B Vishnu, Vishnu Puja, Pragati, very good, Rahul, चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सभी बच्चे बहुत अच्छा, सभी साथी हमारे बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं। इसका सही आंसर होगा एडिट, सॉरी डिलीट, है ना। इलाहाबाद बैंक 2011, देखिए कितने एग्जाम में पूछा जा चुका है। इलाहाबाद बैंक 2011 में, यूपीपीसीएल टीजी 2016 में, और यूपीपीसीएल का जो री एग्जाम हुआ था उसमें भी उसने यही क्वेश्चन पूछा, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा डिलीट। इसके बाद मैं आपके लिए देखिए, इसके बाद मैं इसी क्वेश्चन से रिलेटेड थोड़ी एडिशनल जानकारी आपके लिए लाया हूं जहां से क्वेश्चन बनते हैं। कर्सर की मौजूदा स्थिति के बाईं ओर के कैरेक्टर को डिलीट करते हैं बैक स्पेस की से, ठीक है। और कर्सर की मौजूदा स्थिति के दाईं ओर यानी कि राइट हैंड के ओर के कैरेक्टर को डिलीट करते हैं डिलीट की से, ठीक है। अब इस चीज को समझिए ये है क्या। देखिए जब हम, हम एमएस वर्ड में काम कर रहे थे, मैंने आपको दिखाया था, तो हम जैसे मैंने यहां पे लिखा था आर डब्ल्यू, फिर एक हमारा कर्सर जो होता है वो यहाँ पे ऐसे लुप लुप करता रहता है। तो अगर हम बैक स्पेस की दबाएंगे तो उससे हमारा इधर वाला ये वाला हमारा डब्ल्यू इरेज हो जाएगा। लेकिन अगर हम डी दबाएं, डिलीट वाला बटन दबाएंगे तो हमारा ए वाला ए हमारा इरेज हो जाएगा। तो बैक स्पेस से हम हमारा लेफ्ट हैंड वाला, जैसा कि इसमें लिखा है कि बाईं ओर, बैक स्पेस से राइट लेफ्ट हैंड वाला इरेज होता है और डिलीट बटन से हमारा राइट हैंड वाला डिलीट होता है, ठीक है। हाँ हाँ भाई, कल छुट्टी रहेगी, परसों आपकी क्लास होगी, ठीक है, ठीक है। चलिए एक्सेल आपका ये चीजें और मतलब हमारा सिलेबस सीक्वेंस वाइज जैसे दिया हुआ उसके बाद आपका एक्सेल भी होगा, परेशान मत होइए, ठीक है। तो ये हो गया। इसके बाद इसे देख, इसका एक बार आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेंगे। वही चीजें मैं जहां से सीधे सीधे क्वेश्चन बनते हैं उसे लेकर आया हूं कि बैक स्पेस कर्सर के बाएं ओर के अक्षर को डिलीट करती है। क्या करती है? Deletes the character of to the left the cursor, है ना। और डिलीट बटन क्या करता है? तो कर्सर के दाएं ओर यानी कि left, sorry right, deletes the key character to the right of the cursor. इसके बाद हमारी जो होम की होती है उसका क्या काम होता है? तो होम की आपको लाइन के प्रारंभ में ले आता है, यानी कि home key brings you to the beginning of the line, ठीक है। और एंड की क्या करता है? तो एंड की आपको लाइन के अंत में ले आता है। The end key brings you to the end of the line.
ठीक है, यहाँ तक, यहाँ से आपसे सीधा सीधा क्वेश्चन बनता है। कैसे देखिए, इसे भी हम समझेंगे। मान लीजिए मैंने यहाँ पे लिखा आर डब्ल्यू ए, अगर मेरा जो जो हमारा कर्सर वो यहाँ पर है अभी हम क्योंकि आगे लिख रहे थे, अगर हम होम बटन दबा देंगे तो वो स्टार्टिंग में आ जाएगा, और यहाँ से अगर हम एंड बटन दबा देंगे तो हमारा वो एंड में आ जाएगा। ठीक है, चलो अब हम अगले क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। तो कंट्रोल शिफ्ट और ऑल्ट इन बटनों को क्या कहते हैं, ये हमारे क्या कहलाते हैं, है ना। चलिए बताएँगे, एडजस्टमेंट की कहते हैं, फंक्शन कीज कहते हैं, मॉडिफायर की कहते हैं, या अल्फान्यूमेरिक कीज कहते हैं, बताएँ। Control shift and alt are called adjustment key, function keys, modifier key या फिर अल्फान्यूमेरिक कीज। और ये क्वेश्चन भी आपसे यूपीपीसीएल 2016 में और ट्रिपल सी मार्च 2016 में पूछा जा चुका है। C C C C C, very good. Abhishek भाई, राधा जी, श्वेता, कैलाश, विष्णु, राहुल, उपेंद्र, सभी लोगों का बिल्कुल सही आंसर आ रहा है आपका सी। इसका क्या सही आंसर होगा? तो आपका मॉडिफायर कीज इसका सही आंसर होगा। Control shift and alt are called modifier key. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम कि माउस का क्लिक लॉक गुण है, click lock properties are mouse of mouse क्या है? आइटमों को क्लिक करने से रोकने के लिए अनुमति देता है, आइटमों के लिए पासवर्ड सेट करने की अनुमति देता है, माउस बटन को दबाए बिना खींचने की अनुमति देता है, या फिर इनमें से कोई नहीं। Click lock properties of mouse allow items to be prevented from being clicked, allow setting passwords for items, allows dragging without pressing the mouse button. बताएँ। सी, सी गौरव भाई बहुत अच्छे। चलिए राधे, चलिए बताएँगे सभी लोग सी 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 बेस्ट। सबसे ज्यादा जो आंसर आ रहे हैं वो आपके आ रहे हैं सी, और इसका बिल्कुल जो सही आंसर होगा वो आपका होगा सी। काफी बच्चे क्या करेंगे, काफी हमारे साथी लॉक गुण को देख करके इसमें क्या करेंगे, पासवर्ड वाला आंसर लगा देंगे, क्योंकि उन्होंने पढ़ा नहीं है। लेकिन हमने तो पढ़ा हुआ है, हम अच्छे बच्चे हैं, हम पढ़ते हैं मन लगा के, तो इसका क्या, हमें इसका आंसर पता है क्या होगा, इसका आंसर सी इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, यहां तक क्लियर है सभी को? चलिए चलिए वेरी गुड। ठीक है, इसके बाद कंप्यूटर के माउस का आविष्कार किसने किया था? कंप्यूटर के माउस का आविष्कार किसने किया था बताएँ। Who invented the computer mouse? Douglas Engelbart ने किया था, जॉन बेकस ने किया था, चार्ल्स बेबेज ने किया था, या फिर साइमन कॉल्टन ने किया था, बताएँ। और ये क्वेश्चन आपसे सीएचएसएल 2013 वाले में और आपका आरआरबी एनटीपीसी शिफ्ट वन 16 अप्रैल 2016 को जो हुआ था उसमें पूछा जा चुका है। वेरी गुड, सभी का आंसर बहुत अच्छा आ रहा है। श्वेता, अवनीश, मनीष, बादल, सोनू, आकाश शर्मा, Akash Verma very good, Tushar, Abhishek, Abdul, चलिए वेरी गुड, सभी का सही आंसर आ रहा है डगलस एंजल बार्ट। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ेंगे अपने, डगलस एंजल बार्ट इसका सही आंसर हो गया। तो निम्नलिखित में से भिन्न विकल्प का चयन करें। ये जहां पर हमारी कल क्लास रुक गई थी उसी के आगे के क्वेश्चंस हैं, कौन से हैं? तो बाहरी, इनमें से भिन्न का यूज करें, मतलब इनमें से अलग कौन सा है? बाहरी hard drive, keyboard, digital camera या फिर कॉम्पैक्ट डिस्क, बताइए। Select the different option from the following, external hard drive, keyboard, digital camera या फिर कॉम्पैक्ट डिस्क। बताएंगे एक बार, external hard drive, keyboard, digital camera, इनमें से अलग कौन सी है? बी, बहुत अच्छे, अभय, मनीष, रूपेश, अभिषेक कुमार, सत्यम, जयदीप, जयदीप भाई आपका गलत है, कहीं आप पिछले वाले का आंसर तो नहीं दे रहे हैं? नहीं, चलिए कोई दिक्कत नहीं है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। चलिए तो इसका आंसर आपका हो जाएगा कीबोर्ड। इसका लॉजिक में मैंने आपको बताया था, क्या इसमें लॉजिक लग रहा था कि बाहरी हार्ड ड्राइव, हार्ड ड्राइव हमारी क्या है, एक प्रकार की स्टोरेज ड्राइव है। अब जिन लोगों को नहीं पता है कि हार्ड ड्राइव क्या होती है, उसे मैं आगे हम उसे जान जानेंगे, है ना, आगे की क्लासेस में। डिजिटल कैमरा, तो डिजिटल कैमरा हमारा एक तो इनपुट डिवाइस है जिससे कि हम आपकी फोटो लेते हैं, दूसरा उस, वो स्टोरेज डिवाइस भी एक प्रकार की, क्योंकि फोटो उसी में सेव हो जाती है, है ना, तो ये भी आपकी स्टोरेज डिवाइस है। और आपकी जो कॉम्पैक्ट डिस्क है, सीडी, शादी की कैसेट जिसमें हम लोग देखते हैं एक तरह से, तो वो भी आपकी क्या है, स्टोरेज डिवाइस है। सिर्फ कीबोर्ड ही हमारी एक इनपुट डिवाइस है ना, तो इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इनपुट डिवाइस। ये क्वेश्चन भी आपसे एनटीपीसी 2016 में पूछा जा चुका है। इसके बाद हम देखेंगे आधुनिक कंप्यूटर में प्रयुक्त सबसे सामान्य निवेश उपकरण है। देखिए ये क्वेश्चन यहां पे कंप्लीट हुआ, सबसे कॉमन इनपुट डिवाइस है, एक क्वेश्चन यहां पे कंप्लीट हुआ। सबसे अधिक प्रयुक्त होने वाली इनपुट डिवाइस है, एक क्वेश्चन यहां पे यूज हुआ। The most common input device used in modern computers is, the most common input device is the most commonly used in input device. बताइए, देखिए तीन क्वेश्चन थे ये, उन तीनों क्वेश्चन को मैं थोड़ी थोड़ी लाइनें ऐड करके एक ही क्वेश्चन बनाकर लाया हूं। क्यों? जिससे कि आपका टाइम बचे और आप किसी भी प्रकार से रह ना जाए, मतलब कोई भी प्रकार से आपसे सवाल पूछ ले, किसी भी टाइप से आप रह ना जाए। देखिए अगर आपसे पूछे आधुनिक कंप्यूटर में प्रयुक्त होने वाली सबसे सामान्य निवेश उपकरण कौन सा है, है ना, सबसे नॉर्मल चीज कौन सी है, वो इनपुट डिवाइस कौन सी है, या फिर सबसे कॉमन इनपुट डिवाइस और सबसे अधिक यूज होने वाली इनपुट डिवाइस। तो सभी लोग इसका सही आंसर दे रहे हैं, ज्यादातर लोगों का आंसर आ रहा है ए, यानी कि कीबोर्ड। और देखें मैंने एक, मैंने तीन चार क्वेश्चनों से ही एक क्वेश्चन बनाया और ये क्वेश्चन आपका आरआरबी कोलकाता असिस्टेंट वाले में, उत्तराखंड के पीसीएस एग्जाम में, ट्रिपल सी में और यूबीआई बैंक में, इलाहाबाद बैंक में, मतलब बहुत सारी जगह पे पूछा गया है कि सबसे नॉर्मली सबसे ज्यादा यूज होने वाली डिवाइस, डिवाइस कौन सी है, तो वो आपकी है कीबोर्ड। ठीक है, क्लियर है यहां तक सभी को?
चलिए आगे देखेंगे क्वेश्चन ऑफ द डे की तरफ। तो क्वेश्चन ऑफ द डे है हमारा, निम्नलिखित में से किस समूह में केवल इनपुट डिवाइस है? Which of the following group has only input device? Mouse keyboard monitor, mouse keyboard printer, mouse printer monitor या माउस कीबोर्ड स्कैनर। ये क्वेश्चन आपसे एसबीआई क्लर्क में पूछा जा चुका है। अच्छा, इसका जवाब तो आप लोगों को देखिए, इसका जवाब आप लोगों को देना है कमेंट बॉक्स में। अब मैं एक चीज आपसे पूछने वाला हूं कि जैसे देखिएगा, मैंने आपसे ये क्वेश्चन पूछा था अभी कि माउस का क्लिक लॉक गुण है मान लीजिए, ठीक है। तो ये चीज मैं आपको पहले माउस लाकर दिखाया था, तब मैं आपको बता चुका हूं। तो कल मैंने जब कमेंट पढ़े तो कुछ भाई हमारे कह रहे थे कि कुछ भाई हमारे कह रहे थे कि सर वही क्वेश्चन कराइए जो आपने पढ़ाया है। तो आप लोग देख रहे होंगे सभी लोग क्वेश्चन बना पा रहे हो, यानी कि मैंने पढ़ाया हुआ है, वही क्वेश्चन है। बात आती है कि मतलब बिल्कुल सरल सरल वाले मैं आपसे पूछ लूं कौन सा इनपुट है कौन सा, और थोड़ी ऐसी एडिशनल जानकारी हमें मिले। तो एक बार मैं पोल लगवा रहा हूं, कौन लोग ये चाहते हैं कि सिर्फ आप सर सरल ही सरल वाले क्वेश्चन दीजिए, है ना, और कितने लोग ये चाहते हैं कि आप सर थोड़े हटके क्वेश्चन लाइए जिससे कि हमें थ्योरी से भी समझ में आए, एडिशनल जानकारी मिले और कुछ हमें जानकारी हमारे क्वेश्चन से भी मिले, है ना। तो जो लोग आपका चाहते हैं, है ना, तो चलिए आप जो लोग चाह रहे हैं कि आपका थोड़ा अच्छे क्वेश्चन लगे वो यस पे क्लिक करेंगे, और जो लोग चाह रहे हैं कि सर बस हमारे पढ़े हुए में से करें वो नो पे क्लिक करेंगे। बताएं, एक मिनट, अभी आपका पोल लगेगा बस जस्ट एक मिनट में, है ना। मतलब मैं कहने का मेरा मतलब सिर्फ इतना है कि कुछ भाई कह रहे थे सर आप वही क्वेश्चन कराइए जो आपने पढ़ाया है, तो भाई मैंने पढ़ा तो सब रखा है, बस चीज इतनी है, है ना, सिर्फ बात इतनी है कि इसमें थोड़ी आपको एडिशनल जानकारी मिले या जितना आपने उसमें सीधा सीधा मिल जाए, है ना। तो आप पोल आ रहा है आपका ए या बी, ए का मतलब है यस और नो का मतलब है बी, बताइए। चलिए चलिए सभी लोग इसके बाद अभी हम देखते हैं क्या आ रहा है, और इसके बाद सभी लोग कमेंट करके जरूर बताएंगे क्लास आपको कैसी लगी, है ना। आज हमारी जो hardware था उसका मतलब कंप्लीट हो गया है, अब हम जो आगे देखेंगे वो हम सॉफ्टवेयर के बारे में जानेंगे, ठीक है। चलिए 95% लोग कह रहे हैं कि सर आप जो अब तरीका लाए हैं, मतलब थोड़ा मैं ऑप्शन से भी अच्छी जानकारी मिले तो उसे हम देखेंगे, ठीक है। चलिए तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।